हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ restaurant style rich creamy texture वाली SHAHI PANEER की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा पनीर लिया है और इसको स्क्वायर शेप में काट लिया है। अब यहाँ पर पैन में थोड़ा मक्खन डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि नाम से ही है कि SHAHI PANEER, तो इसमें मक्खन का यूज़ से ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। अब यहाँ पर वन टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा क्रैक होने देंगे। अब यहाँ पर थोड़े खड़े गरम मसाले हैं, लौंग, दालचीनी, हरी इलायची और काली मिर्च। इन सबको थोड़ा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें तीन से चार लाल मिर्च डाल देंगे और तीन से चार सेकंड तक इसको ऐसे फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, इसको ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है। इसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को, जो इसको कि बड़े टुकड़ों में हमने काट लिया है, उसको भी ऐड कर देना है। क्योंकि अभी हमें इसका एक पेस्ट बनाना है, इसलिए इसको बड़े साइज़ में काट लिया है। अब यहीं पर पाँच से दस कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक के टुकड़े को भी ऐड कर देंगे। दो से तीन सेकंड तक इसको फ्राई करेंगे। फिर इसमें हम दस से पंद्रह काजू ऐड कर देंगे। इससे क्या होता है ना कि बहुत ही गाढ़ा और रिच टेक्सचर मिलता है काजू से। सबको अच्छे से मिक्स करके अब इसमें यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे और आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे। और यहाँ पर फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। आप चाहें तो सेम यही प्रोसेस आप प्रेशर कुकर में भी कर सकते हैं, बस उसमें दो से तीन विसल आने तक कुक हो जाएगा अच्छे से। लीजिए, अब यहाँ पे आठ से दस मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने मिक्सचर को चेक कर लेते हैं। देखिए सब अच्छे से गल गया है। और यहाँ पर हमें काजू को गलाना बहुत ज़रूरी है, वरना SHAHI PANEER का टेक्सचर बिगड़ जाता है। अब हमें इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाना है, लेकिन तब तक ये हमारा मिक्सचर ठंडा हो जाए तब इसको हम लोग एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। लीजिए, अब मिक्सचर ठंडा हो गया है, इसको एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा इसका पेस्ट तैयार हो गया है, इसी तरह से कर लेना है।
और अब इसे एक छलनी की हेल्प से छान लेंगे। और ये प्रोसेस करना बहुत ज़रूरी है, इसमें एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए, वरना क्या होता है कि ये गरम मसाला और टमाटर के छिलके वगैरह कुछ मुँह में आते हैं तो फिर वो उससे टेस्ट बिगड़ जाता है। इससे छान लेने से एक स्मूथ प्यूरी हमारी तैयार हो जाएगी। देखिए ऐसे धीरे धीरे करके इसको पूरा अच्छे से छान लेना है। देखिए अब इस तरह से एक स्मूथ प्यूरी तैयार हो गई है। अब चलते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। अब उसी पैन पर हम टू टेबल स्पून बटर का यूज़ करेंगे और जब बटर अच्छे से हो जाए तो इसमें हम एक तेज़पत्ता डाल देंगे। आप चाहें तो बटर की जगह घी या ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब यहाँ पर हम वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इससे ग्रेवी का कलर अच्छा आता है और इसको दो से तीन सेकंड तक इसे भून लेंगे। अब यहाँ पर जो पेस्ट तैयार किया था उसको इसमें डाल देंगे और ग्रेवी को थोड़ी देर तक सब अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएँगे। अब यहाँ पर हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है और वन टीस्पून नमक, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट तक चलाते हुए पका लेंगे। और मैं यहाँ पर हाफ़ कप दूध का यूज़ करूँगी। इससे बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है और क्रीम अगर आपके पास ना हो तो दूध डालने से भी उसका टेस्ट आ जाता है। अब इसको ढक कर दो मिनट के लिए और पकाएँगे। देखिए अभी दो मिनट हो चुका है और ग्रेवी हमारी अब अच्छे से तैयार हो गई है। अब यहाँ पर मैं ग्रेट किया हुआ पनीर भी डालूँगी। ये मुझको बहुत ही अच्छा लगता है इस ग्रेवी में, क्योंकि ये हर बाइट पर आता है तो उसका टेस्ट बढ़ जाता है। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डालेंगे और इसे चलाते हुए जो हमारा पनीर रखा था उसको सबको ऐड कर देंगे इसमें और इसको ढक कर दो मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे कि पनीर में सारे मसाले अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए और पनीर भी अच्छे से कुक हो जाए। लीजिए अब हमारे दो मिनट हो चुके हैं। लीजिए अब हमारा SHAHI paneer तैयार है। इसकी ग्रेवी ना ही बहुत पतली होनी चाहिए और ना ही बहुत थिक होनी चाहिए, ये बिल्कुल परफेक्ट बनी है। चलिए अब इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी क्रीम डालूँगी। ये मैंने घर में फ्रेश मलाई से निकाली है। आप चाहें तो बाज़ार की भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए कितना यमी लग रहा है मेरा SHAHI paneer. अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। अब आप इसे अपने मनपसंद चीज़ के साथ इंजॉय करें। मुझे तो बटर नान या कुलचे के साथ बहुत ही पसंद आता है। आपको ये मेरा SHAHI paneer बनाने का प्रोसेस कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएँ। आप लोगों के कमेंट से मोटिवेशन मिलता है। और हाँ प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।